सुशानत दोक्टू सेक्टर 55 बैंक ओन गोल्फ कोर्ट 500 स्क्वेरी आट की 4 बेडरूम 5 वाश्रूम प्लस सर्वेंट कोर्टर प्लस टोरूम एंड आपकी दो गाड़ियों की काप पाकिंग और बहुत ही प्रीमियम प्रोपर्टी थ्री साइड ओपन प्रोपर्टी आज आप के लिए मैं यहां पर लेकर आया हूँ कि अगर बबबबबबब यहां के लिए मैं प्रूब नची आपकी का लुप हाँ झाल झाल प्रोपर्टी दिलाऊंगो आपको इसी साल आज हम लोग हैं सेक्टर 55 सुषांत लोग 2 जो की आपके लिए में यहाँ पर 3 साइड ओपन प्रोपर्टी लेकर आएं 500 स्क्वेरियर्ट और घर के काम की बात करें तो बहुत ही प्रीमियम आपका काम यहाँ पर होने वाला है फॉर बेड्रूम, फाइव वश्रूम, सर्वेंट कोर्टर, स्टोर रूम प्लस अगर मैं बात करूँ कापाकिंग की तो दो गड़े भी कापाकिंग आपके होने लिए तो थ्री साइड ओपन प्लोट है, दो तरफ बैल्करी, थर्ड साइड आपका यहाँ पर भी रोड होने वाला है तो ओवरल बहुत इस्पेश्यस, वेंटिलेशन आपकी घर में बहुत अच्छी होने वाली है अगर मैं यहाँ से बात करूँआ, लोकेशन की, आपको रैपिड मेट्र सेक्टर 55, 56 जाना है तो आप वोकिंग डिस्टैंस पे, टू मिनिट के वोकिंग डिस्टैंस पे आपके हैंबर मेट्रो होने वाला है ओवरल मार्केट आपकी क्लोज है, गोल्फ कोर्स वोट बैठे हो, तो लोकेशन वाइज कोई दिक कर दी, शोपिंग मोल, स्कूल, होस्पिटल, सब आपके यहाँ पर नियरबाई होने वाले हैं दें, बैक साइड आप मेरे दर्वाजा देख सकतो है, आप फ्रीम देखो दर्वाजेगा, आपको ओल्मूस्ट नाइन फिट हाइट का यहाँ पर हाडवुड डोल मिल रहा है, जो कि वीनियर्स का कान बहुत ही शांदार कियो, प्लस जो यहाँ पर इलेक्टोनिक लोग यह क flour श noi लेका आपको दिया गया धूकर प्लस लोग फिंगर्पिंट अंचर आपका पास कोड यहाँ पर एज़ण की ओ पर होने वाल है, तो overall, main entrance आपकी बाहत ही होने walедь है, आपका जो size की बड़ा स्ट जो हने वाल है, तो यहां से हम लोग चलेंगे भी फिलाल फ्लोर के यहां पर आपको living and dining area मिल रहा है, this is your particular dining plus lounge area, अगर मैं size की बात करूँगा, तो 27 by 16 square feet का आपको proper lounge plus dining area, और अगर मैं living area की बात करूँगा, तो 21 by 15 square feet का आपको यहां पर living area होने वाल है, तो overall space, जो hole है, बहुत बड़ा hole होने वाल है, and then, जो interior की होगा है, यहां पर awesome interior की हो, guys, आप देख सकते हो, जो chandeliers ही है, कितने beautiful chandelier आपके होने वाल है, और उसके बात, जो chrome turn के fans है, और quality fans की बहुत ही, premium quality के आपके fans यहां पर होने वाल है, then, same fall ceiling, बहुत अच्छी होने वाल है, and then, again, ceiling height इस घर की, बहुत ही शामदार होने वाल है, तो overall, जब आप living and dining area में यहां पर, length बहुत ही अच्छे and सुन्दर यहां पर होने वाल है, fog length आपको यहां पर लगा के दे रहे है, plus, इसके अलावा, plus point क्या है, यहां पर living and dining area में, यहां पर आपको ducting AC दी हुई है, जो की daikon की तरफ से आपको यहां पर लगा के दे रहे है, तो overall, सारा काम आपका यहां पर बहुत ही premium होने वाला है, then, अगर मैं बात करूँ यहां से, जासा मैंने बताया थे कि three side open plot है, तो living area की balcony, आपकी back side balcony में यहां पर मिलने वाली है, तो both side open plot है, three side open plot actually, then, यहां पर हम लोग बात करेंगे, main window की, तो आपको यहां पर aluminium dose दी हो है, जो की quality wise बहुत अच spacious यहां पर होने अले है, और then, यहां पर balcony की ceiling की बात करूँ हो, तो जो fog lamps यहां पर दी हो है, बहुत ही सुंदर बनाते है, आपकी इस balcony को, आपका living room, प्लस आपके दो bedroom यहां पर balcony के साथ, अटेज होने है, दो other दूसरे, दो bedroom है, वो आपके दूसरी balcony के साथ, यहां पर attached हो मेरे right side बने वाले है, और left side की बात करूँ हो, तो दो bedroom plus powder room आपके यहां पर भी होने आले है, तो overall 4 bedroom, 5 washroom का आपके यहां पर घरोने है, प्लस servant coder installed, जो की आपको stilt area में दिया गया, with two cup parking, so चलिए, चलते हैं सबसे पहले first bedroom में, दिखाता हूँगी first bedroom में काम आपको किस री बड़ जाने से पहले मैं आपको दिखाऊंगो जो particular space है, आप इसको as a mandir use कर सकते हो, और अगर आप bar design करना चाते हो, वो भी particular space आपके यहां पर दिया हुआ है, तो उसके बाद हम लोग देखेंगे यहां से first bedroom, first bedroom के अगर मैं बात करूँ, तो same doors की quality बहुत अच्छी है, ल आपका guest bedroom है, तो two door wardrobe आपको यहां पर हम लोग लगा के दे रहें, plus same आपको chrome tongue के fan, fall ceiling आपकी बहुत ही बड़ी है, quality की यहां पर होने वाली है, and then यहां पर अगर मैं flooring की बात करूँगा, तो यहां पर आपको wooden flooring हम लोग लगा कर देने वाले, तो overall आपका first bedroom बहुत ही आपकी यहां पर होने वाली है, fans, plus glass partitions, और जो tiles का काम के होए, बहुत ही अच्छा है, यहां पर tiles आप देखोगी, बिल्कुल different kind of tiles, बहुत ही अच्छा काम आपका यहां पर के होए, plus जो जितनी बात स्वेटिंग्स है, सारी आपको यहां पर color प्रस गोहे की, यहां पर aluminium doors में आपको लगा के दे रहे हो, भी toughened glass, so चलते हैं भी second bedroom में, second bedroom में जाने से पहले दिखाता हूँ आपको, powder room, powder room बहुत ही beautifully designed के हुआ, this is your passes area, almost 4 feet wide आपका यहां पर, passes area होने वाला है, and then जो powder room है, powder room की quality, बहुत ही अच्छी यहां पर आपकी होने वाली है, आप यहां प हम लोग बात करेंगे, पूरी ceiling आपकी glass से design की हुई हो, बहुत ही सुंदर quality के, आपके यहां पर color देखेंगे, आपके, जो lamps यहां बहुत ही सुंदर आपका यहां पर powder room होने वाला है, तो overall tiles पिल्कुल different है, बहुत ही premium brand आपका यहां पर लगा हुआ है, तो overall बहुत ही सुं bedroom होने वाला है, जो कि बहुत ही बाट spacious आपका हिहां पर size है, then ceiling बहुत अच्छी होने वाली है, chromton के fans, then आपका second bedroom भी front side balcony के साथ आपका यहां पर attach होने वाला है, जो कि बहुत ही spacious आपका यहां पर balcony होने वाली है, then अगर मैं बात करूँगा यहां पर flooring की room में, तो italian marble italian marble आपको यहां पर लगा हुआ, then अगर मैं बात करूँगा यहां पर washroom की, तो washroom बहुत spacious आपको दिखाता हूँ, storage आपकी washroom के अंदर दिए गया, जितने भी आपको यहां पर wardrobes है, सारी आपको यहां पर acrylic wardrobe में बनाके देने वाला हो, जो कि builder आपको यहां पर लगा के तो overall color coding आप देख सकतो, gray and white color की आपकी यहां पर wardrobes होने है, और washroom का interior भी आपको ओशिय कोडिंग डिजाइन की है, जो tiles है, और marble आपको यहां पर लगा हुए, पूरा आपको यहां पर white or gray color का लगा हुए, और यहां पर vanities आप देख सकतो, कितने सुन्दर vanities आपको दिए सेम आपको color और ग्रुहे का brand आपको यहां पर यहां पर यूज़ है, प्लस glass partition आपको यहां पर होने हैं, तो washroom बहुत ही class washroom बने हुए, बहुत ही सुन्दर और बहुत ही spacious washroom आज आपके यहां पर होने बाले हैं, तो overall quality बहुत अच्छी है, काम बहुत अच्छा है, सबसे important चीज़ आपका बहुत ही spacious, इधर आपके rooms और या फिर washroom बहुत ही spacious होने वाले हैं, then same अगर मैं यहां पर दो बेडरूम से निकलने के बाद, next two bedroom की तरफ चलूँगा, तो third bedroom की तरफ हम लोग फिलाल चलेंगे अभी, तो third हम लोग फिलोट के दोनों तरफ रोड है, and then third side भी आपका यहां पर फिलोट के रोड होना रहा, तो अभी front side and then back side अप कुछ भी स्को रे सकते हैं, आप लोग दूसरी बैल्कनी यह तरफ आगे हैं, third bedroom 15 by 12 square feet का size होने वाला है, आपका italian marble यहां पर लगा के दे रहें, same fall ceiling, और एक चीज़ और important, AC में आपको पूरे घर में यहां पर डाइकन के split AC लगा कर दे रहा हूँ, उसके बाद, अगर मैं बात करूँगा, यहां पर balcony बहुत ही spacious होने वाली है, then again आपको aluminium के doors यहां पर भी लगा कर देने वाले हैं, builder, तो overall बहुत ही spacious और बहुत ही बहुत ही यूज के हो है, तो कि interior बहुत ही शांदार है, according to, जो आपका color coding है, according to washroom के उसकी coding design के हो है, तो overall interior बहुत ही शांदार, प्लस जैसे glass partitions, fans और यहां पर glow away और color की fittings आपको लगा कर देने वाले हैं, तो overall third bedroom बहुत spacious हुआ, बहुत अच्छा काम आपका third bedroom अभी 19 by 13 square feet का आपका यहां पर चोथा bedroom होने वाला है, master bedroom आपका इसको particular बोल सकते हैं, तो दो master है, एक हम लोगो पहल देखे हैं, then second master आपका यह भी होने वाला है, 19 by 13 square feet, full sailing बहुत बढ़िया, crompton के fans, and then यहां पर different part आपका, जो आप उपर देख सकते हो, यहां पर हम लोगा के दे रहे हैं, बहुत ही सुंदर बनाते हैं आपके master bedroom को, then आपका same balcony के साथ attached होने वाला है, यह room भी, तो overall आपके 4 rooms, kitchen, living area, सारे area particular आपके balcony के साथ attached है, तो even light आपकी घर में बहुत अच्छी होने वाली है, then अगर यहां पर storage की बात करूँगा, तो same यहां पर आपको acrylic wardrobe, plus आ मैं बात करूँ, तो यहां पर sliding wardrobe आपको लगा के दे रहे हैं, जो कि बहुत बढ़ी है quality होने वाली है, और उसके बाद अगर मैं बात करूँगा, यहां पर flooring की, तो आपको tiles यहां पर bathroom में मिल रहे हैं, spacious washroom आपका यहां पर होने वाला, collar और growe की fittings, plus आपको glass partitions यहां भी मिल रहे हैं, यहां पर shrink vanities देख सकते हो, और यहां काप काम देख सकते हो, जो golden color की tabs आपको यहां पर मिल रहे हैं, बहुत ही संदर बना रहे हैं आपके इस master bedroom के washroom को, तो overall class दिख रही है और class है guys, location class है, घर class है, bedroom, washroom, सब कुछ की जोगी बात करूँगा, तो बहुत ही premium का काम आज आपका यहां पर होने वाला है, तो builder ने बहुत ही संदर काम किया हो आज आपका यहां पर और अभी यहां से सब कुछ देख चुक है, living, dining, चारो बेडरूम, washroom, powder room, सब देख चुक है, last में हम बात करेंगे, अभी 500 गची kitchen कैसी होगी, तो 500 गची kitchen, आईए दिखात कोई कि कितनी सुन्दर आपको fully loaded modular kitchen यहां पर बना के दे रहे हैं, तो entry पर glass door आपको यहां पर लगा कर देने वाले है, normally open kitchen होगे है, आपको यहां पर glass door लगा के दे रहे हैं, उसके बाद kitchen की size देखो, बहुत spacious washroom आपका kitchen आपकी यहां पर होने वाली है, अगर मैं बात करू आपको यहां पर बनी होगे है, सेम फ्लोरिंग की बात करूँ है, kitchen में तो talion marble, fan फ्लस fog lights आपको यहां पर लगा कर दे रहे हैं, तो overall बहुत spacious kitchen आपकी यहां पर होने है, प्लस जो कर मैं बात करूँ top marble की, तो black color का यहां पर granite आपको लगा कर दे रहे हैं, जो की बहुत ही premium में बनाता है, आपकी smaller kitchen को, plus calf की automatic chimney, hope, microwave and oven आपको यहां पर लगा कर दे रहे हैं, प्लस refrigerator, double door refrigerator का space आपको यहां पर मिल रहे है, तो easily आप बड़े से बड़े refrigerator भी यहां पर place कर सकते, देन अगर मैं बात करूँ, pantry की, तो pantry आपको यहां पर लगी ही है kitchen में, उसके बाद हम ल तो आपको सारी inotex यहां पर headache की लगा कर दे रहे हैं, तो अबर जितना भी इसके अंदर घर के अंदर काम हुआ है, सारा का सारा आपको यहां पर ब्रेंडिड काम है, प्लस यहां पर एक और चीज जो shutters का काम क्यों है, बहुत की आप folding shutter आपको यहां पर लगा कर दे रहे ह किचन बहुत ही शांदार दिखने वाली है, प्लस किचन का वेट एरिया आपको separate दियो है, जो कि अभी फिनिज नहीं है, यहां पर आपका separate वेट एरिया आपका किचन का होने वाली है, प्लस आपकी किचन के साथ बेलकनी की लैंड देख सकते हैं, जो की दो बेडरों में आ आपको दिखा है थे, प्लस किचन के साथ आपकी second balcony आटेस्ट होने आले, तो overall spacious and बहुत ही बड़ी running balcony आपकी यहां पर होने वाली है, तो overall सब पूरा घर में आपको दिखा चुका हूँ, क्यासा लगा वो घर, प्लीज मुझे जो बताना, आपकोस किचन आपको कैसे लगी, तो अगर मैं यहां से एक बार पूरा घर आपको ब्रीफ करूँगा, सेक्टर 55, सुशान्त लोग 2, 500 गज, 3 side open property, 4 bedroom, 5 washroom, plus servant quarter, plus store room, 2 गाडियो की parking आपको यहां पर दे रहे हैं, 3 side open float है, पूरे घर में आपको जगवा, कॉलर और ग्रोहे का काम मिल रहे है, इटालियन माब आपको premium range का, plus chandelier, fans आपको prompton के, और overall बहुत ही घर में आपको दिखा चुक हो, बहुत ही शान्तार आपको घर होने वाल है, तो अगर मैं यहां से बात करूँगा, inventory की, तो फिलाज 3 floor इसके अंदर available है, और यहां से अगर मैं pricing की बात करूँगा, 3.50 is the onward price, आप बाकी discounts के के लिए, किसी भी इंक्वाइरी के लिए, आप मुझे 920-041868, निशान्त अकरवाल के नंबर पर call कर सकते हैं, अपकोस best price, best inventory, कभी वीजिट आप कर सकते हैं, phone करके, तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए, टाटा, भाई-भाई, धन्यवाद, जाहिंद ग